जी स्टूडेंट्स, हमारा नेक्स्ट numerical है numerical 2.4। उसका क्वेश्चन यानी उसकी स्टेटमेंट देखते हैं। A tennis ball is hit vertically upward with a velocity of 30 meter per second. एक टेनिस बॉल है, उसको हिट किया जाता है ऊपर की तरफ और उसको जो इनिशियल पुश यानी इनिशियल वेलोसिटी दी जाती है वो है 30 metre per second. It takes 3 seconds to reach the highest point. अब जब आप उसको हिट करते हैं तो एक ख़ास हाइट तक जाएगी। अब वो जो हाइट है जहाँ तक वो जा सकती है, ये देखें ग्राउंड से उसको हिट किया गया बॉल को और उसने जो हाइट जो है या वो डिस्टेंस कवर किया है हाईएस्ट पॉइंट तक जाने के लिए, वो हमने कैलकुलेट करना है। उसके लिए टाइम दिया गया हमें कि ग्राउंड से हाईएस्ट पॉइंट तक उसने जाने के लिए कितना टाइम लिया, 3 seconds. Calculate the maximum height reached by the ball. तो जब आपने इसको इस वेलोसिटी से हिट किया नीचे से, इसने 3 सेकंड लिए ऊपर जाने के लिए हाईएस्ट पॉइंट तक, हमने ये बतानी कितना ऊपर गई, कितनी बुलंदी तक गई है ये। एक फर्स्ट थिंग ये थी, how long it will take to return to the ground. अब जब वो हाईएस्ट पॉइंट पे गई है बॉल तो वहाँ से उसने वापस भी आना है, तो हमने ये बताना है कि वापस आते तक, यानी ग्राउंड से हाईएस्ट पॉइंट तक गई, वहाँ से फिर वो वापस आई, इसको कितना टाइम लगा आने जाने में, हमने ये बताना है। तो ये हमारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में सबसे पहले सोल्यूशन में हम देखते हैं डाटा। इनिशियल वेलोसिटी, इब्तदाई वेलोसिटी वी आई, वो हमें क्वेश्चन में गिवन है 30 मीटर पर सेकेंड, यानी जब हमने उसको इनिशियल पुश दिया था। Time to reach the highest point, ये हमें बताया गया था कि जहाँ तक वो जा सकती थी हाईएस्ट पॉइंट तक, उसके लिए जो उसको जाते हुए टाइम लगा है उसको हमने लिखा है टी वन, वो है 3 सेकेंड्स, 3 सेकेंड। मैक्सिमम हाइट यानी बुलंदी कहाँ तक वो जा सकती थी, ये हमने कैलकुलेट करनी है, मालूम करनी है। तो हाइट को हम एच से लिखेंगे, असल में ये फासला है, डिस्टेंस है। Time to return to ground, अब जब उसने वापस भी आना है तो वो वापस आने तक कितना टाइम लेगी उसको हम लिखेंगे टी टू। ये क्वेश्चन मार्क है, एक चीज़ हमें गिवन नहीं है वो हम यहाँ पे लिखेंगे कि जब भी कोई चीज़ वर्टिकली अपवर्ड या डाउनवर्ड मूव करती है तो उस टाइम ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है वो अंदर शामिल हो जाती है, इन्वॉल्व हो जाती है, तो उसकी वैल्यू जो है वो हम लिखेंगे g is equal to minus ten metre per second square. और देखिए मैंने ब्रैकेट में लिखा है फॉर अपवर्ड मोशन। हम जानते हैं कि जब बॉडीज़ ऊपर की तरफ जाती हैं, जिसम ऊपर की तरफ जाता है तो जी की वैल्यू नेगेटिव ली जाती है, और जब नीचे की तरफ आता है क्योंकि एक्सेलरेट होता है ग्रेविटी की वजह से तो उस टाइम हम पॉजिटिव लेते हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ पे ऊपर की तरफ जा रहा है तो जी की वैल्यू नेगेटिव। ये सारा डाटा, इस डाटा को देखते हुए हमने फार्मूला ज़हन में लाना है। हमने कैलकुलेट करनी है हाइट, तो हाइट मालूम करने के लिए हम यूज़ करेंगे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, हरकत की दूसरी मसावात।
हरकत की दूसरी मसावत क्या है जी? S is equal to V I T plus half A T square. अब इसमें छोटी सी चेंजेस करेंगे हम, वो क्या है, एस की जगह पे हम एच लिख देंगे क्योंकि हाइट है, है वो भी फासला, वी आई टी वैसे ही लिखेंगे, प्लस वन बाई टू, और ए की जगह पे ये एक्सेलरेशन है, लेकिन क्योंकि अपवर्ड मोशन है या डाउनवर्ड मोशन है यानी वर्टिकल मोशन है, तो ए की जगह पे हम क्या पुट कर देंगे, जी। ये थोड़ी सी हम चेंज किया करते हैं कब, जब बॉडीज़ वर्टिकली यानी अमूदन हरकत करती हैं। और टी वैसे लिख दिया हमने। अब H is equal to V I इब्तदाई वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी जिसको हम कहते हैं, ये है थर्टी। टी वन ऊपर जाने के लिए जिसने टाइम लेना था वो थ्री सेकेंड्स, ये हमारे पास वन बाई टू। जी की वैल्यू देखें माइनस टेन मैंने पुट की है, और आगे टी यानी टाइम ऊपर जाने के लिए, बल्कि इसको हम यहाँ पे लिखेंगे टी वन ऊपर जाने के लिए के लिए टाइम है ये, तो ये हो जाएगा थ्री क्योंकि थ्री हमें गिवन था। अब क्या करना है, थर्टी को थ्री से आपने मल्टीप्लाई करना, ज़रब देनी है, ये हो जाएगा नाइन्टी। टू और टेन आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे यानी कट जाएंगे, तो टू टेन से जब कटेगा तो आएगा फाइव, टू फाइव ज़ार टेन होता है, ये प्लस और ये माइनस माइनस हो जाएगा मल्टीप्लाई करते हुए। इसकी भी हमने एक वीडियो दी हुई है कि जिसमें हमने ये रूल्स आपको बताए हुए हैं। और थ्री जो है उसका हमने स्क्वायर किया, मुरब्बा किया, यह आ गया नाइन। आपने क्या करना है, फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई करना है, वो आ जाएगा फोर्टी फाइव। नाइन्टी में से फोर्टी फाइव आप माइनस करेंगे, मनफी करेंगे, तो हमारे पास जो हाइट आएगी यानी ग्राउंड से मैक्सिमम पॉइंट तक जहाँ तक वो जा सकती है वो आएगी फोर्टी फाइव मीटर। अब जो आपने टाइम कैलकुलेट करना है वो एक सिंपल टेक्निक से कैलकुलेट करना है, उसमें कोई स्पेसिफिक ख़ास फार्मूला नहीं है। वो क्या है, टाइम हम निकालना है टी टू। अब टी टू क्या होगा, T one plus T one. अब ये टी वन क्या, क्या है, अपवर्ड मोशन के लिए, यानी ऊपर जाना है इसने तीन सेकेंड लेने, तो वापस आने के लिए भी कॉमन सेंस की बात है, उसने तीन सेकेंड ही लेने हैं, तो इसलिए मैंने लिख दिया T one plus T one. हालांकि ये अपवर्ड मोशन के लिए था, लेकिन डाउनवर्ड के लिए भी वही होगा, तो मैंने साथ मेंशन भी कर दिया कि for upward for downward. Upward के लिए थ्री सेकेंड्स था, डाउनवर्ड यानी नीचे आने के लिए भी वही होगा, थ्री प्लस थ्री हमारे पास जो फाइनल आएगा टाइम वो कितना आएगा, सिक्स सेकेंड्स। तो ये था आज का हमारा numerical 2.4। यकीनन आपको समझ आया होगा। आने वाले जो numericals हैं उनको समझने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए। इजाज़त चाहते हैं आपसे, अल्लाह हाफिज़, thank you.